राम राम किसान भाइयों, आज हम आए हैं डिस्ट्रिक्ट कासगंज के एक छोटे से गांव बीनपुरा में। यहाँ पर हमारे किसान भाई टमाटर की खेती बहुत बड़े पैमाने पे करते हैं। अगर मैं बीनपुरा के पास जो एक मार्केट पड़ता है साहवर, उससे लगभग 2 से 3 किलोमीटर की दूरी पे एक गांव पड़ता है बीनपुरा, जहां के दायरे में 15-20 गांव आते हैं। वहां पे टोटली टमाटर होता है और यहाँ के जो फार्मर हैं किसान भाइयों, वो टमाटर की खेती से बहुत बड़ी मोटी मुनाफा कमाते हैं। अगर मैं बीघे की बात करूं किसान भाइयों, तो यहाँ पे एक बीघा से नॉर्मली 2 से 2.5 लाख रुपए प्रति बीघा के हिसाब से कमाते हैं, जो कि एकड़ में 8 से 10 लाख रुपए कमा लेते हैं। और यहाँ पे जो टमाटर की खेती होती है वो क्यारी बना के, बांस बल्ली गाड़ के, उसके ऊपर जो है तार खींच के, उसके बाद टमाटर की खेती हमारे किसान भाई यहाँ के करते हैं। तो अब जानते हैं, आज हम जिस प्लॉट पे आए हैं उस प्लॉट के अंदर एक समस्या है जो हमारे किसान भाई हैं उनके द्वारा हमारे पास एक फ़ोन आया, उसके बाद हम प्लॉट पे विजिट करने जो आए हैं। यहाँ पे जो समस्या चल रही है वो चल रही है किसान भाई, ब्लाइट की समस्या थी, लेकिन ब्लाइट पूर्ण रूप से यहाँ पर रुक चुका है। अगर 2024 की बात करें तो इस समय क्या है, इस साल जो है 24 में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाला पड़ने की वजह से, ठंड पड़ने की वजह से ब्लाइट का अटैक ज़्यादा मात्रा में हुआ था। उसकी वजह से ये आप पौधा देख रहे होंगे बहुत ज़्यादा जल गया है, झुलस गया है। अब जो समस्या है, ब्लाइट पूर्ण रूप से रुक चुकी है, लेकिन जो फल टॉप वाले हैं उनमें नुकीला फल बनना स्टार्ट हो गया है। और ये किस वजह से बन रहा है, इसका क्या कारण है, आप इसकी रोकथाम कैसे करें, बहुत सारी जानकारी किसान भाई आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। मैं हूं प्रवीण राजपूत और आप देख रहे हैं किसान भाइयों आपका अपना YouTube channel the technical Kisan. साथियों, यदि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बराबर में जो घंटे का निशान दे रखा है उस पर क्लिक करके ऑल पे प्रेस जरूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं किसान भाइयों। ये जो टॉप वाले फल देख रहे हैं किसान भाइयों, ये जो नुकीला फल देख रहे हैं आप, इसका मेन कारण है कि हमारे यहाँ के किसान भाई जो है दिसंबर और जनवरी वीक में पौधे की जो हाइट रहती है, पौधे की जो बढ़वार रहती है, उसे रोकने के लिए वैसे तो प्लानोफिक्स या लिहोसिन वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उससे भी नहीं, जब उससे भी रोकना बंद हो जाता है उसके बाद हमारे किसान भाई यहाँ के 2,4-D का इस्तेमाल करते हैं, जो कि एक हर्बिसाइड दवा है, जो किसान भाई ज़्यादा मात्रा में 2,4-D लगा देते हैं। वैसे तो हमारे किसान भाई जो दवा लगाते हैं 2,4-D का इस्तेमाल जो करते हैं वो आधा ग्राम पर टंकी के हिसाब से करते हैं, लेकिन कुछ किसान भाई हमारे हैं जो 1 ग्राम पर टंकी के हिसाब से भी मार देते हैं। उन प्लॉटों में ये समस्या ज़्यादा हमें देखने को मिलती है, जो कि नुकीले फल हो जाते हैं। अब इसको हमें कैसे मैनेज करना है, जहाँ पे ज़्यादा मात्रा में अगर आपके खेत के अंदर नुकीले फल हो जाएंगे तो मार्केट में जो रेट मिलने वाला है वो आपको बिल्कुल डाउन में मिलेगा, आपको बढ़िया रेट नहीं मिलेगा उसका।
तो इसे मैनेज करने के लिए हम बात करेंगे। आपको अगर आपके खेत के अंदर भी इस तरीके की समस्या आती है किसान भाइयों, तो आपको जो जिब्रेलिक एसिड आता है, सूखा हुआ जो आता है, वो 1 ग्राम की डब्बी आती है, यानी कि टैगजिब नाम से मिल जाएगा आपको ट्रॉपिकल कंपनी का। बाकी जो लिक्विड में जिब्रेलिक आता है 0.001% वाला, ये दोनों मिक्स करके आपको, यानी कि जो सूखा वाला जिब्रेलिक आएगा उसे आप आधा ग्राम पर टंकी उसे लेना है आपको, और जो लिक्विड वाला जिब्रेलिक है 50 ml टंकी उसे लेना है आपको, और साथ में लेनी है किसान भाइयों आपको NPK 05234, ठीक है ना। तो ये तीनों का जो NPK आपको लेनी है वो लेनी है 50 ग्राम से लेके 100 ग्राम प्रति टंकी के हिसाब से, यानी कि 15 से 20 लीटर पानी के लिए आपको 50 से 100 ग्राम NPK आप डाल सकते हैं, उससे कोई साइड इफेक्ट नहीं होने वाला है। और जो आपका फल जो नुकीला बन रहा है ना, उसमें कहीं हद तक आपको रोक मिलेगी, उसमें कम से कम आपका जो फल है वो नुकीला बनेगा और जो फल का साइज रहेगा वो बहुत ही बढ़िया रहेगा, आपका फल रसीला रहेगा। बहुत सारे किसान भाई हमारे एल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उससे होता क्या है, बोलते हैं कि कच्ची दारू का स्प्रे कर दो उससे हमें फ़ायदा मिल जाता है। लेकिन किसान भाइयों मैं आपको उसके साइड इफेक्ट बता दूं, अगर आप कच्ची दारू का इस्तेमाल आप अपने खेत के अंदर करते हैं तो उससे जो आपका फल होता है वो नॉर्मली बहुत ज़्यादा मात्रा में फूल जाता है और फल रसीला नहीं होता, जिसकी मार्केट प्राइस बहुत डाउन हो जाती है। तो ये गलती आप कभी भी ना करें, ठीक है ना। बाकी जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, आप उसका इस्तेमाल करके आप अपने खेत के अंदर अपने जो फल नुकीले हो रहे हैं उन्हें बचा सकते हैं, और जो छोटी टॉप वाली जो गुल्ली बन रही है, टमाटर का जो साइज छोटा रह रहा है उसको बड़ा कर सकते हैं किसान भाइयों, ठीक है ना। तो मैंने आपको 3 फॉर्मूले बताए। जो जिब्रेलिक एसिड आता है सूखा वाला 1 ग्राम 2 टंकी में वो डालना है आपको, और लिक्विड वाला जिब्रेलिक 50 ml टंकी वो डालना है आपको, ठीक है ना। और साथ में NPK 0134, ये मैंने आपको 3 चीज़ें बताई, इसका इस्तेमाल कीजिए। आपको जो आपका फल छोटा है उसका भी साइज मेंटेन हो जाएगा और जो नुकीला फल है उससे भी लगभग आप कंट्रोल कर सकते हैं। टोटल 100% उससे तो आप कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन कुछ हद तक आपको किसान भाई उसमें राहत देखने को मिल जाएगी। बाकी इस साल मौसम ज़्यादा ख़राब होने की वजह से ब्लाइट का अटैक ज़्यादा पड़ा था खेतों में। वैसे इस प्लॉट के अंदर ब्लाइट जो पड़ी है, वाइट फंगस जो आई थी वो कंट्रोल हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत ज़्यादा मात्रा में नुकसान हो गया था। ये जो प्लॉट आप देख रहे हैं अभी इसमें हमने जो रिकमेंड की है वो, साथियों वीडियो अच्छी लगी हो तो एक बार वीडियो को लाइक कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों यार शेयर जरूर कर दिया करो। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसान भाइयों, तब तक के लिए नमस्कार, जय जवान जय किसान साथियों।